Brought to you by Agilus Diagnostics.
Health test की बात आती है तो मैं भरोसा करता हूं India largest diagnostics company Agilus Diagnostics. खुद को टेस्ट करते रहो।
हरियाणा में एक बार फिर कांग्रेस नेता राहुल गांधी का अलग अंदाज देखने को मिला। सोनीपत में राहुल गांधी किसान के घर पहुंचे और कांग्रेस नेताओं के साथ बैठकर हरियाणा का खाना खाया। लस्सी के साथ चूल्हे पर पकी रोटी सब्जी खाई। इस दौरान राहुल गांधी महिलाओं से बातचीत करते भी नजर आए। राहुल के साथ कांग्रेस सांसद दीपेंद्र हुड्डा और पहलवान बजरंग पूनिया भी मौजूद रहे।
और बताइए।
पहले हम बच्चों को गलियों में खेलने के लिए आराम से छोड़ देते, अब नहीं छोड़ सकते हम बच्चों को। बच्चों की सेफ्टी और सिक्योरिटी, चाहे वो बच्चा कितना भी छोटा हो बड़ा हो, हमें कोई भी सेफ्टी नहीं है।
ड्रग्स भी है,
ड्रग्स भी है, सुल्फा है, फीम भी है।
पहले पंजाब में होता था, यहाँ नहीं होता था, अब यहाँ ज्यादा हो रहा है।
बच्चे इतने पढ़ लिख रहे हैं, ग्रेजुएट है, उन्हें नौकरियां नहीं मिलेंगी तो और क्या करेंगे? आखिरी हथियार नशा है और यो लूटपाट है, यो ही चल रहा।
कॉलेज के लिए, यूनिवर्सिटी के लिए, अस्पताल के लिए आपकी जेब में से पैसा निकलता ही जाता है, आता नहीं है। रेसलर है।
राहुल ने जिस किसान परिवार के घर खाना खाया, उनसे बातचीत की हमारे संवाददाता पवन राठी ने।
वो महिला हमारे साथ है जिन्होंने अपने हाथ से खाना बनाकर उनको खिलाया है। क्या नाम है जी आपका?
उषा।
उषा जी, क्या पता था कि राहुल गांधी अचानक घर पे आएंगे?
नहीं पता था जी, एकदम फोन आ गया बच्चा के पास और वो आ गए। उसके, उसके बाद हमने खाना खिलाया और चूल्हे पर रोटी बनाई, हरी सब्जी बनाई, भिंडी की सब्जी, लस्सी वगैरह सारी चीज़ अच्छे से खाना खाया उन्होंने।
उनके साथ कौन-कौन पहुंचे थे खाना खाने?
दीपेंद्र हुड्डा और बजरंग पूनिया और सतपाल ब्रह्मचारी जी थे और काफ़ी सारे लोग थे।
क्या कभी सोचा था कि राहुल गांधी को अपने हाथ से रोटी
तो कभी कदे सपना में भी नहीं सोचा जी।
क्या कहना चाहोगे, राहुल का विधानसभा चुनाव में कुछ असर दिखेगा?
दिखना भी चाहिए, वैसे जोर भी है अब की बार उनका और बढ़ना भी चाहिए। हमने तो इसी सरकार चाहिए भाई जो हमारे लिए अच्छा काम करे आगे आने वाले में।
आज तो राहुल से वार्तालाप हुई, क्या बातें हुई थी राहुल से?
बस हमने अपनी ये समस्या रखी थी उनके साथ भी, बेरोजगार बच्चे हैं उन्हें नौकरी दो, बच्चे नशे की ओर ज़्यादा बढ़ रहे हैं और जुए की ओर ज़्यादा बढ़ रहे हैं, बच्चे इतनी मेहनत करें उन्हें फिर भी नौकरी नहीं है।
फिर क्या बोले राहुल गांधी ने, क्या जवाब दिया?
उन्होंने यही कहा कि हमारी सरकार आने दो, उसके बाद करेंगे समाधान।
फिर आज खुशी है राहुल को खाना खिलाकर?
बिल्कुल खुशी है जी।
तमन्ना पूरी हुई है? कभी सोचा कि राहुल से मिलूंगी ऐसे?
हाँ, नहीं कभी नहीं सोचा था।
आपके तो घर पहुंच गए अचानक।
हाँ, बहुत खुशी हुई।
आपका क्या नाम है?
जी मिथिलेश जी।
मिथिलेश जी, आज राहुल गांधी से मिले हो आप, क्या वार्तालाप हुई, क्या बातें हुई,
जो पढ़े लिखे इंसान हो हैं वो हमें बहुत अच्छे लगे और उन्होंने सो सोच समझ कर जो बात हमने कहनी चाहिए कही थी, उन्होंने कही एक बार ही हमारी आने दो, हम तुम्हारी तरफ पूरा ध्यान देंगे।
क्या क्या बातें रखी आपने, क्या बताया राहुल को आज?
यही जी बच्चे वो बेरोजगारी थी जी, और ये जो वो कर दी उसकी न, चार साल की अग्नि अग्निवाली जी, अग्निवीर योजना, इससे क्यों बच्चा का भविष्य तो खराब हो गया जी।
अग्नि, अग्नि, अग्निवीर, अग्निवीर योजना।
चार साल में के बाद वो बच्चे क्या करेंगे? उन्होंने कहे हमारी सरकार आने दो, उसके बाद हम इसका भी समाधान करेंगे।
खाना खिलाया राहुल को?
बिल्कुल खिलाया नहीं जी, बिल्कुल नहीं सोचा था जी।
कभी सोचा था कि ऐसे बैठ के राहुल? फिर क्या कहोगे, राहुल का विधानसभा चुनाव में असर दिखेगा कुछ?
बिल्कुल दिखेगा, हम हमेशा से कांग्रेस के साथ थे, आगे भी कांग्रेस के साथ ही रहेंगे।
फिर ऐसा क्या अचानक राहुल आपके घर पहुंचे?
बस जी पता चला, मैसेज पर मैसेज आए और वो आगे, हम भी साथ में आगे।
आपका क्या नाम है?
उज्जवल।
क्या कहना चाहोगे, आज राहुल से मिले हो,
बहुत खुशी है उनसे मिलके, बहुत किस्मत थी जो हमारा राहुल से मिले आज। बहुत नहीं पता था ये अचानक पहुंच गई।
क्या पता था कि राहुल घर पे आएंगे? अचानक पहुंच गए। देखिए हमारे साथ सीनू भी जी, सीनू जी क्या कहना चाहोगे, राहुल का प्रोग्राम अचानक कैसे बिना बना? आप एक किसान हो गाँव के,
भाई मेरे पास मेरे पास फ़ोन आया था आज सुबह, उसने खाने के लिए बोला था मेरे को, कोई आदमी है मेरा पैरा, फिर मैंने अपनी काकी को बोले खाना बनवाया और खाना खिलाया।
क्या पता था कि राहुल अचानक आपके घर पहुंच जाएंगे?
नहीं नहीं नहीं, सुबह फ़ोन आया था, फिर उसके बाद खाना खिलवाया के बना ना, नहीं बताया था मैंने किसी को, अपने परिवार परिवार को बताया था।
किसी को बताया भी नहीं आपने? ऐसा क्यों? बाहर गांव वालों किसी को नहीं मना कर दिया गया था क्या?
नहीं नहीं, और किसी को नहीं बताया। हाँ, मना कर दिया गया था।
खाने में क्या खिलाया राहुल को आज?
भिंडी की सब्जी थी, मिक्स वेज थी, दाल थी, सीत हर हरी सब्जी थी, ये सारा सामान।
क्या कहा खाना खाकर राहुल ने?
बस ये समस्या पूछी थी क्या क्या है, ये एक बार बताई, बेरोजगारी का बताया, इनसे लेडीज से पूछा ज़्यादातर बात, हमसे कम ही बात हुई थी
फिर सोचा था कभी मेरे घर राहुल गांधी पहुंचेंगे अचानक।
ना, नहीं पता था।
कितनी खुशी है आज, क्या कहना चाहोगे, विधानसभा चुनाव में कुछ असर दिखेगा?
बहुत खुशी है, असर पड़ेगा। हाँ हाँ, हम कांग्रेस के पहले भी थे, कांग्रेस के तो पहले भी थे हम, जगबीर की वोट देते थे, भूपेंद्र हुड्डा के भी उस वक्त तक है। बस इस बात की खुशी हुई है, हमारे यहाँ खाना खा गया वो।
चूल्हे पे रोटी बनाकर खिलाई है,
जी हाँ, चूल्हे पर बनाई।
क्या बोले, मक्खन भी खिलाया?
हाँ, मक्खन भी, लस्सी भी, हरी सब्जी भी थी, भिंडी की भी थी, तीन चार सब्जियां थी और लस्सी थी और
कितनी देर रुके थे घर पर?
आधा पौना घंटा तो लग गया।
पौन घंटा।
और कुछ वार्तालाप हुई हो अलग से?
बस यही अपनी समस्या रखी थी जी।
ये समस्या
बालक ग्रेजुएट हैं, पढ़े लिखे हैं, इतनी मेहनत कर रहे हैं, उन्हें नौकरी नहीं मिल रही। अपनी यही समस्या रखी थी भाई इसका नशे का वो करो, प्रबंध करो पूरा।
कही थी सरकार आएगी तो
बच्चे नशे की ओर जा रहे हैं, जुए की ओर जा रहे हैं। और लड़कियां की समस्या का हल करो भाई, लड़कियां कॉलेज में जावा हैं, स्कूलों में जावा हैं, उन्हें कोई सेफ्टी नहीं मिल रही, उनकी सेफ्टी करो। एक ये सरकारी स्कूल बंद हो, होने लग रहे हैं, भी प्राइवेट स्कूलों में हमारे जिसे किसाना का तो नहीं भी होता है पढ़ाने का भी, उनका भी कुछ समाधान करो। हमने अपनी यही समस्या रखी थी।
फिर क्या जवाब दिया है?
उन्होंने बोला भी हमारी सरकार आने दो, उसके बाद सभी समस्याएं हल करेंगे आपकी।